Daily PCS GK के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। हमने आपसे पूछा था, फीफा वर्ल्ड कप 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? आपके ऑप्शंस थे ए चीन, B Japan, C Rio de Janeiro या फिर डी कतर। तो इस सवाल का सही जवाब था ऑप्शन डी कतर। दरअसल फीफा वर्ल्ड कप 2022 इस साल नवंबर में कतर में आयोजित किया जाएगा, इसलिए ऑप्शन डी सही आंसर है। मेजबान कतर सहित 32 टीमें इस फीफा वर्ल्ड कप में हिस्सा लेंगी। फीफा वर्ल्ड कप की बात करें तो ये अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता है और सामान्यतः इसका आयोजन हर चार साल में किया जाता है। वर्ष 2018 में इस वर्ल्ड कप में फ्रांस ने क्रोएशिया को हराकर खिताब अपने नाम किया था। बता दें कि पहला फीफा वर्ल्ड कप वर्ष 1930 में उरुग्वे में खेला गया था। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और पहला प्रश्न देखते हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, ये निर्वात में भी संचरण कर सकती हैं। कथन दो, इन तरंगों की चाल प्रकाश की चाल के बराबर होती है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही हैं। आपके ऑप्शंस है ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी ना तो एक और ना ही दो। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी। हाल ही में खगोलविदों द्वारा अंतरिक्ष से आने वाले एक नए फास्ट रेडियो बर्स्ट यानी एफआरबी सिग्नल का पता लगाया गया है। इस फास्ट रेडियो बर्स्ट को F R B two zero one nine zero five two zero B नाम दिया गया है। ये अपनी तरह का अब तक का दूसरा रेडियो सिग्नल है। विद्युत चुंबकीय तरंगों की बात करें तो इन तरंगों को संचरण के लिए भौतिक माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। ये निर्वात में भी संचरण कर सकती हैं, इसलिए कथन एक सही है। इन्हें गैर यांत्रिक तरंगों के नाम से भी जाना जाता है। इन तरंगों की चाल प्रकाश की चाल के बराबर होती है, इसलिए हमारा कथन दो भी सही है। विद्युत चुंबकीय तरंगों का उदाहरण प्रकाश तरंगे, रेडियो तरंगे, एक्स किरण आदि है, इसलिए हमारा आंसर ऑप्शन सी सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस देश के साथ Thailand की सीमा नहीं लगती है? ऑप्शंस हैं A Laos, B Myanmar, C Vietnam या फिर डी मलेशिया। तो इस सवाल का सही जवाब है विकल्प सी।
दरअसल बीते दिनों Thailand चिकित्सा और औद्योगिक उपयोग के लिए गांजे यानी marijuana को अपराध से मुक्त करने वाला एशिया का पहला देश बन गया है। Thailand में दो व्यापक भौगोलिक क्षेत्र शामिल हैं, उत्तर में बड़ा मुख्य भूभाग और दूसरा दक्षिण में एक छोटा प्रायद्वीपीय विस्तार। इसका मुख्य भाग पश्चिम में म्यांमार, उत्तर और पूर्व में लाओस, दक्षिण पूर्व में कंबोडिया और दक्षिण में Thailand की खाड़ी से घिरा हुआ है। मलेशिया के साथ इसकी दक्षिणी सीमा लगती है। प्रायद्वीपीय Thailand देश के दक्षिण पश्चिमी कोने से मलय प्रायद्वीप के पूर्वी किनारे के साथ दक्षिण की ओर फैला है, इसलिए ऑप्शन सी सही है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। World Investment Report किसके द्वारा जारी की जाती है? आपके विकल्प हैं ए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ, बी विश्व आर्थिक मंच यानी डब्ल्यूईएफ, सी UNCTAD यानी UNCTAD या फिर डी विश्व बैंक। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी। दरअसल हाल ही में UNCTAD द्वारा World Investment Report जारी की गई। UNCTAD का पूरा नाम व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन है। ये 1964 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा स्थापित एक स्थायी अंतर सरकारी निकाय है और इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। इसका उद्देश्य वैश्विक अर्थव्यवस्था में विकासशील देशों के विकास अनुकूल एकीकरण को बढ़ावा देना है। UNCTAD संयुक्त राष्ट्र सचिवालय और संयुक्त राष्ट्र विकास समूह का हिस्सा है। इसके द्वारा प्रकाशित अन्य रिपोर्ट्स में शामिल हैं trade and development report, information and economy report और टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन रिपोर्ट। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Indian Rhino Vision 2020 की शुरुआत कब की गई थी? ऑप्शंस हैं ए 2004 में, बी 2005 में, सी 2006 में या फिर डी 2007 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। दरअसल बीते दिनों असम के मानस राष्ट्रीय उद्यान में एक सींग वाले गैंडों की जनसंख्या में महत्वपूर्ण वृद्धि देखी गई। Indian Rhino Vision 2020 की बात करें तो इसकी शुरुआत 2005 में हुई थी, इसलिए ऑप्शन बी सही आंसर है। यह वर्ष 2020 तक भारतीय राज्य असम में स्थित सात संरक्षित क्षेत्रों में फैले एक सींग वाले गैंडों की आबादी को बढ़ाकर कम से कम 3000 से अधिक करने का एक महत्वाकांक्षी प्रयास था। इन सात संरक्षित क्षेत्रों में Kaziranga, Pobitora, Orang national park, Manas national park, Laokhowa वन्यजीव अभ्यारण्य, बुराचौरी वन्यजीव अभ्यारण्य और डिब्रू सैखोवा वन्यजीव अभ्यारण्य शामिल हैं। इसमें काजीरंगा नेशनल पार्क जैसे सघन गैंडों की आबादी वाले क्षेत्र से मानस नेशनल पार्क, जहां आबादी कम है, में गैंडों को हस्तांतरण करने का प्रयास किया गया। इसे अंतर्राष्ट्रीय राइनो फाउंडेशन, असम वन विभाग, Bodoland territorial council, world wide fund India और US fish and wildlife service सहित विभिन्न संगठनों के मध्य सहयोग से चलाया गया।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस वर्ष हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना हुई थी? आपके ऑप्शंस हैं ए 1923, बी 1924, सी 1925 या फिर डी 1926। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी। दरअसल बीते 11 जून को स्वतंत्रता सेनानी Ram Prasad Bismil की जयंती मनाई गई। Ram Prasad Bismil की बात करें तो इनका जन्म 11 जून अठारह सौ सत्तानवे को उत्तर प्रदेश के शाहजहांपुर जिले के एक गांव में हुआ था। बिस्मिल शचीन्द्रनाथ सान्याल और जादू गोपाल मुखर्जी के साथ हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन यानी एचआरए के प्रमुख संस्थापकों में से एक थे। वह दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित आर्य समाज में शामिल हुए। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना वर्ष 1924 में हुई थी और इसका संविधान मुख्य रूप से बिस्मिल द्वारा ही तैयार किया गया था। आपको बता दें कि उन्होंने बिस्मिल, राम और अज्ञात के कलम नामों के तहत उर्दू और हिंदी में शक्तिशाली देशभक्ति कविताएं लिखीं। 9 अगस्त 1925 को Ram Prasad Bismil ने साथी अशफाकुल्ला खान और अन्य लोगों के साथ लखनऊ के पास काकोरी ट्रेन को लूटने की योजना को अंजाम दिया। इस संबंध में क्रांतिकारियों को गिरफ्तार कर काकोरी षड्यंत्र केस के तहत मुकदमा चलाया गया और 19 दिसंबर 1927 को Ram Prasad Bismil को गोरखपुर जेल में फांसी दे दी गई। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत के राष्ट्रपति के लिए निर्वाचक मंडल में सम्मिलित नहीं है लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य या राज्यों की विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्य। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी, राज्यों की विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्य। बीते दिनों निर्वाचन आयोग ने राष्ट्रपति के पद के लिए चुनाव कार्यक्रम घोषित किया। राष्ट्रपति के पद के लिए मतदान 18 जुलाई को कराया जाएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद चौवन राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित है। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल सदस्य हैं संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली व पुदुचेरी या पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। राज्य विधान परिषदों के निर्वाचित एवं मनोनीत सदस्य इसमें शामिल नहीं होते हैं, इसलिए ऑप्शन डी सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। IBBI की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 2014 में, 2015 में, 2016 में या फिर 2017 में? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी 2016 में। दरअसल बीते दिनों IBBI द्वारा उद्यमिता स्वतंत्रता विषय पर सम्मेलन आयोजित किया गया। IBBI का पूरा नाम Insolvency and Bankruptcy Board of India है और इसकी स्थापना 1 अक्टूबर 2016 को हुई थी, इसलिए ऑप्शन सी सही आंसर है। इसकी स्थापना इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016 के तहत की गई थी। ये मुख्य तौर पर इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016 से संबंधित कानूनों और संशोधनों को बेहतर ढंग से लागू करने का कार्य करता है। इसके वर्तमान चेयरमैन रवि मित्तल हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से किस स्थान पर INSPACE यानी IN-SPACe के मुख्यालय का उद्घाटन किया गया? आपके ऑप्शन हैं A Mumbai, B Bengaluru, C Thiruvananthapuram या फिर डी अहमदाबाद। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी अहमदाबाद। दरअसल बीते दिनों गुजरात के अहमदाबाद में IN-SPACe के मुख्यालय का उद्घाटन किया गया, इसलिए ऑप्शन डी सही आंसर है। INSPACE यानी IN-SPACe का पूरा नाम भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन तथा प्रमाणीकरण केंद्र है। यह अंतरिक्ष विभाग के तहत एक स्वतंत्र नोडल एजेंसी है। भारतीय अंतरिक्ष क्षेत्र में नॉन गवर्नमेंट प्राइवेट एंटिटीज यानी संक्षिप्त में NGPEs की भागीदारी को बढ़ावा देने के लिए इसका गठन किया गया है। इसके वर्तमान चेयरपर्सन पवन गोयनका हैं। चलिए अगला प्रश्न। DIPAM यानी DIPAM किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है? ए वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, बी वित्त मंत्रालय, सी कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय या फिर डी श्रम एवं रोजगार मंत्रालय। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ऑप्शन बी। दरअसल बीते दिनों DIPAM द्वारा देश भर के 75 शहरों में बाजार के माध्यम से धन सृजन यानी क्रिएटिंग वेल्थ थ्रू मार्केट्स की थीम पर एक सम्मेलन आयोजित किया गया। DIPAM यानी DIPAM का पूरा नाम निवेश और लोक परिसंपत्ति प्रबंधन विभाग है। पहले इसका नाम विनिवेश विभाग था। 14 अप्रैल 2016 से इसका नाम बदलकर निवेश और सार्वजनिक संपत्ति प्रबंधन विभाग कर दिया गया। यह सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में इक्विटी के निवेश सहित इक्विटी में केंद्र सरकार के निवेशों के प्रबंधन से संबंधित सभी मामलों पर कार्रवाई करता है। यह वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले विभागों में से एक विभाग के रूप में काम करता है। इसके चार प्रमुख कार्य क्षेत्र हैं: रणनीतिक विनिवेश, अल्पांश हिस्सेदारी की बिक्री, परिसंपत्ति मुद्रीकरण और पूंजीगत पुनर्संरचना। आइए अब बारी है आज के दसवें और अंतिम प्रश्न की। सतत विकास लक्ष्य छह का संबंध किससे है?
क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन से, जीरो हंगर से, क्लाइमेट एक्शन से या फिर जेंडर इक्वलिटी से। तो इस सवाल का सही जवाब है option A, clean water and sanitation से। दरअसल बीते दिनों सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क यानी एसडीएसएन द्वारा सतत विकास रिपोर्ट 2022 जारी की गई। इसमें एक देशों में से फिनलैंड शीर्ष पायदान पर, जबकि भारत 121वें स्थान पर है। उल्लेखनीय है कि 2000 से 2015 तक की अवधि के लिए सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्यों यानी एमडीजीज की प्राप्ति की योजना बनाई गई थी। इनकी समयावधि वर्ष 2015 में पूरी हो चुकी थी। तत्पश्चात वर्ष 2015 में 2030 सतत विकास हेतु एजेंडा के तहत सदस्य देशों द्वारा 17 विकास लक्ष्य यानी एसडीजीज तथा एक सौ उनहत्तर प्रयोजन स्वीकार किए गए। इसमें सतत विकास लक्ष्य 6 क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन से संबंधित है। इसमें से आठ लक्ष्य सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्यों से लिए गए हैं, जिन्हें और व्यापक बनाते हुए अपनाया गया है। इन्हें 2016 से 2030 की अवधि में प्राप्त करना है। इनका उद्देश्य सबके लिए समान, न्यायसंगत, सुरक्षित, शांतिपूर्ण, समृद्ध और रहने योग्य विश्व का निर्माण करना है। इस तरह इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए। आइए अब नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से किसे संयुक्त राष्ट्र महासचिव का प्रौद्योगिकी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं A Amandeep Singh Gill, B Ajay Bhushan Pandey, C N Chandrasekaran या फिर डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इस सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। मुलाकात होगी अगले सेशन में, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।